दोस्तों आज का वीडियो है class 10 से और class 10 से है विज्ञान से, और विज्ञान से दोस्तों vvi question है फॉर बोर्ड एग्जाम के लिए। दोस्तों आने वाला जो मैट्रिक परीक्षा है उसके लिए बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है। प्रश्न है दोस्तों, tare kyon timtimate hain? दोस्तों आकाश स्थित दूर में जो तारे हैं आखिर वे टिमटिमाते हुए नजर क्यों आते हैं? आखिर क्या कारण है कि तारे हमें टिमटिमाते हुए नजर आते हैं? ताप, क्या लिखेंगे? ताप, ताप, ताप परिवर्तन, ताप परिवर्तन के कारण, ताप परिवर्तन के कारण वायुमंडल, वायुमंडल, वायुमंडल का घनत्व और अपवर्तनांक, और अपवर्तनांक, अपवर्तनांक निरंतर बदलता रहता है। ताप परिवर्तन, ताप है दोस्तों, ता और प है। ताप परिवर्तन के कारण वायुमंडल का घनत्व और अपवर्तनांक, अपवर्तनांक निरंतर बदलता रहता है। दोस्तों ताप का मतलब यहाँ होगा उष्णता यानी गर्मी। तो ताप परिवर्तन के कारण वायुमंडल का घनत्व और अपवर्तनांक निरंतर बदलता रहता है। फलस्वरूप, फलस्वरूप रात्रि में, फलस्वरूप रात्रि में तारों से आने वाली किरणें, फलस्वरूप रात्रि में तारों से आने वाली किरणें अपवर्तन के कारण, अपवर्तन के कारण कभी अधिक व कभी कम मुड़ जाती है, कम मुड़ जाती है।
तो दोस्तों यहाँ पे हम समझे, फलस्वरूप रात्रि में तारों से आने वाली किरणें अपवर्तन के कारण कभी अधिक व कभी कम मुड़ जाती है। दोस्तों तारे से जो किरण आती है प्रकाश, वो अपवर्तन के कारण कभी अधिक और कभी कम मुड़ जाती है। यहाँ तक आप समझे। अर्थात, अर्थात आंखों में कभी प्रकाश अधिक और कभी कम पहुंचता है, कम। अर्थात आंखों में प्रकाश कभी अधिक और कभी कम पहुंचता है। वहां से जो प्रकाश आता है दोस्तों वह अपवर्तन के कारण मुड़ जाता है, तो कभी अधिक मुड़ता है तो कभी कम। इस कारण से हमारे आंख तक जो है कभी अधिक प्रकाश आता है तो कभी कम, और यही कारण है कि तारे हमें टिमटिमाते नजर आते हैं। और यहाँ लिखेंगे दोस्तों, इसी कारण, इसी कारण से तारे टिमटिमाते प्रतीत होते हैं। दोस्तों एक बार और इसे हम समझ लें, tare kyon timtimate hain? तो ताप परिवर्तन के कारण वायुमंडल का घनत्व और अपवर्तनांक निरंतर बदलता रहता है। ताप यानी उष्णता की परिवर्तन के कारण वायुमंडल का जो है घनत्व और अपवर्तनांक निरंतर बदलता रहता है। फलस्वरूप रात्रि में तारों से आने वाली किरणें अपवर्तन के कारण कभी अधिक व कभी कम मुड़ जाती है। इसके कारण दोस्तों रात्रि में जो तारे से प्रकाश आता है वो अपवर्तन के कारण कभी अधिक मुड़ जाता है तो कभी कम। अर्थात आंखों में कभी प्रकाश अधिक और कभी कम पहुंचता है, यानी प्रकाश जो आता है दोस्तों वो हमारे आंख तक कभी अधिक आता है तो कभी कम, और इसी कारण से तारे टिमटिमाते प्रतीत होते हैं। और यही कारण दोस्तों कि तारे हमें टिमटिमाते नजर आते हैं।